हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 2018 UPTET 2018 में एक गणित में प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न इस प्रकार से है, एक बहुभुज के अंतःकोणों का योग 2160 डिग्री है तो बहुभुज की भुजाओं की संख्या क्या होगी। यानी कि यहाँ पर अंतःकोणों का योग दिया गया है और बहुभुज की भुजाओं की संख्या पूछी गई है। तो सबसे पहले हम फॉर्मूले को डिस्कस कर लेते हैं। यानी होता है अंतःकोणों का योग बराबर x माइनस टू गुणे एक सौ अस्सी डिग्री। ठीक है, तो ये एक फार्मूला है। इस फार्मूले के थ्रू जो है अंतःकोणों का योग इस साइड में रखा जाता है, फार्मूला इस साइड में रखा हुआ है। इसी फार्मूले की सहायता से हम भुजाओं की संख्या निकालेंगे। तो uptet 2018 में प्रश्न पूछा गया है। ऐसा नहीं है कि प्रश्न जो है इस तरीके से पूछे नहीं जाते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से इसे सॉल्व करेंगे और सिंपल सिंपल ही आजकल के एग्जामों में इस तरीके से प्रश्न कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। तो upTET, शिक्षक भर्ती या अन्य एग्ज़ाम जैसे बाहर भी होते हैं अन्य स्टेटों में, तो ये सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। योग जो है यहाँ पर दिया गया है 2160 डिग्री। ठीक है, तो 2160 डिग्री इधर हो जाएगा x माइनस टू गुणे एक सौ अस्सी डिग्री। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि ये 180 जो है गुणे में है, तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा बटे में। ठीक है, तो 2160 को डिवाइड कर देंगे 180 डिग्री से, इक्वल टू इधर बचेगा x माइनस टू बचेगा, केवल x माइनस टू। यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे, जीरो से जीरो काट देंगे और इसमें नौ का पहाड़ा लगा देंगे, नौ दून अट्ठारह और नौ दून अट्ठारह, तो इधर बचे तीन, इधर छः, छत्तीस हो गया, न चौक छत्तीस, यानी कितना बचा चौबीस बटा दो is equal to x minus two. तो यहाँ पर क्या अभी दो से फिर से कट जाएगा, दो कम दो, ठीक है, और दो कम दो, दो दूनी चार, तो कितना बचा, इधर लिखते हैं बारह एक्स माइनस टू। अब यहाँ पर माइनस टू है तो इधर आएगा कैसा हो जाएगा प्लस में, तो बारह में दो जोड़ देंगे कितना हो जाएगा चौदह। ठीक है, इस तरीके से x की वैल्यू आ गई x is equal to चौदह, यानी भुजाओं की संख्या कितनी हो गई चौदह। तो फार्मूला मेन रूप से यहाँ पर ध्यान देना है, ये जो फार्मूला लिखा गया है यही फार्मूला यूज होता है इसमें। इसी फार्मूले के ज़रिए आप किसी भी बहुभुज के, ठीक है, बहुभुज के अंतःकोण पता कर सकते हैं और बहुभुज की अंतःकोण के अलावा उनकी संख्या यानी बहुभुज की संख्या यानी भुजाओं की संख्या कितनी है यह भी इसी के से निकाल सकते हैं। अगर यहाँ पर भुजाओं की संख्या पूछ रहा है तो उनका योग दिया गया होगा, ठीक है। अगर योग नहीं दिया गया है, अगर पूछ रहा है कि अंतःकोणों का योग कितना होगा तो वहाँ पर भुजाओं की संख्या दे दी जाएगी। इस तरीके से इसी फार्मूले से जो है अलग-अलग प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये फार्मूला जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। upTET में इससे संबंधित एक प्रश्न आता ही आता है, वो घुमा फिरा के एक प्रश्न पूछ लेता है। तो आज की वीडियो में उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।